हेलो साथियों, कैसे हैं आप सब? आज हम आपके लिए लेके आए हैं jimikand ki sabji. Jimikand ki sabji बहुत कम लोगों को स्वाद लगती है, पर आप हमारे तरीके से बना के देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। सबसे पहले हम jimikand को छीलेंगे। Jimikand को छीलने के बाद हम इसको पीसेस में काट लेंगे। एक कढ़ाई में मैंने थोड़ा सरसों का तेल गरम किया है। अब हम इसमें jimikand को फ्राई करेंगे। जब ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। अब हम कटे हुए प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन को ग्राइंड करेंगे और एक कुकर में थोड़ा सा सरसों का तेल को गर्म करेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें साबुत जीरा डालेंगे। अब हम इसमें ग्राइंड किया हुआ मसाला डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से हिलाएंगे। साथ ही हम इसमें हल्दी, मिर्च, धनिया पाउडर और अपने टेस्ट के अनुसार नमक डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और साथ ही इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसकी छः सात विसल मरवाएंगे। छः सात विसल मरवाने के बाद हम, हम इसको चेक करेंगे। मसाला हमारा बनके तैयार हो चुका है। साथ ही हम इसमें फ्राई किया हुआ jimikand और मटर डाल देंगे।
साथ ही पानी डालकर इसको ढक्कन लगा के एक विसल मरवाएंगे। अब हम कुकर का ढक्कन खोल के सब्जी को चेक करेंगे हमारी सब्जी कैसी बनी है। अब हम इसमें साथ ही कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। सब्जी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। आपको हमारी ये jimikand और मटर की सब्जी कैसी लगी कृपया कमेंट करके ज़रूर बताइए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।